बिहार में एक थानेदार की हत्या का मामला अभी सुलझा भी नहीं था कि दूसरी तरफ बिहार के अररिया में एक पत्रकार की आज सुबह गोली मारकर हत्या कर दी गई। पत्रकार बिमल कुमार और पप्पू अपने घर में थे और चार की संख्या में आए अपराधियों ने पहले घर से आवाज़ देकर बाहर बुलाया और बाहर निकलते ही गोली मार दी। घटनास्थल पर ही पत्रकार बिमल कुमार की मौत हो गई। दैनिक अखबार के अररिया जिले के रानीगंज से संवाददाता थे। बताया जा रहा है कि बिमल कुमार अपने भाई जो सरपंच थे उस इलाके के, उनकी हत्या के मामले में एक मात्र गवाह थे और उस केस का ट्रायल शुरू हो चुका था। लगातार उन्हें धमकियां मिल रही थी, लेकिन फिर भी अपने भाई के हत्यारों को सजा दिलाने के लिए बिमल कुमार कोर्ट में गवाही दे रहे थे, जिसके बाद उन्हें धमकियां मिल रही थी। लेकिन थाने में शिकायत की, अधिकारियों से शिकायत की, किसी ने इनके मामले में ध्यान नहीं दिया और आज सुबह तक उनकी हत्या हो आज उनकी हत्या हो गई है। इस मामले में सबसे भयावह स्थिति यह है कि आज जब घटना के बाद उनके परिजनों से पुलिस ने बयान लिया लेने की कोशिश की तो परिजनों ने एफ I R दर्ज कराने से भी इनकार कर दिया। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद भी वहां पे मौके पर अधिकारी पहुंचे हैं और मामले की जांच शुरू हो चुकी है। लेकिन दूसरी तरफ इस घटना को लेकर बिहार के पत्रकारों में भी काफ़ी गुस्सा है। कैमरामैन सनी और अररिया से अरुण के साथ अमिताभ ओझा, न्यूज़ चौबीस।
दिल्ली दौरे से वापस लौटने के बाद बिहार के मुखिया नीतीश कुमार ने अपराध मुक्त बिहार का वादा किया था, लेकिन उसके महज चौबीस घंटे के भीतर ही बिहार के अररिया में पत्रकार की हत्या पर राजनीति तेज हो गई है। बिहार के मुख्यमंत्री ने पत्रकार की हत्या पर संज्ञान तो जरूर लिया है, वहां के डी एम और एस पी से बात की है, लेकिन इस मामले में बिहार की राजनीति भी तेज हो गई है। बिहार में पत्रकार की हत्या पर बी जे पी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी और अन्य बी जे पी के कई सारे नेताओं ने नीतीश कुमार पर हल्ला बोला है और कहा कि बिहार में बहार है का नारा देने वाले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सिर्फ और सिर्फ सब्जबाग दिखा रहे हैं। बिहार की कानून व्यवस्था बेहद खराब है। चिराग पासवान हो, जीतन राम मांझी हो, उपेंद्र कुशवाहा हो, जितने भी बड़े नेता हैं, तमाम लोगों ने बिहार में अररिया के पत्रकार की हत्या का तीखा विरोध किया है और कानून व्यवस्था के लिए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जिम्मेवार ठहराया है। बिहार में बी जे पी और मोदी सरकार आने वाले वक्त में अपराध को एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा बनाएगी, तो उसका पलटवार करते जे डी यू ने कहा कि बी जे पी शासित राज्यों के मुकाबले बिहार में अब भी अपराधियों के मामले में बहार बाकी है। कैमरामैन मिंटू के साथ ऋषिकेश कुमार, न्यूज़ चौबीस, दिल्ली।
शामली से I S I और आतंकी कनेक्शन के चलते कलीम नाम के व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। एस टी एफ ने जानकारी दी है कि छह दिन पहले ही पाकिस्तान की जेल से छूटकर आए शामली से कलीम को हिरासत में लेकर पूछताछ की गई थी। उसने खुद को I S I आतंकी संगठन से जुड़े होने की बात भी स्वीकार की है।
जांच में सामने आया है कि कलीम अपने भाई तहसीन के साथ I S I के सदस्यों को व्हाट्सएप पर भारतीय सेना के फोटोग्राफ भी भेजे थे। पूछताछ में पता चला है कि आरोपी कलीम अक्सर पाकिस्तान जाता रहता था। उसकी I S I के कुछ हैंडलरों और सदस्यों से जान पहचान भी थी। रुपयों का लालच देकर I S I ने उसे फंसा लिया था। एस टी एफ की तरफ से यह भी दावा किया जा रहा है कि पूछताछ के दौरान यह भी खुलासा हुआ है कि अलग अलग शहरों में हमले की योजना बनाई गई थी, जिससे हिंसा फैलाई जा सके। कैमरा पर्सन सचिन सैनी के साथ अशोक तिवारी, लखनऊ, न्यूज़ चौबीस।
बी जे पी विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जोर शोर से लगी है, लेकिन जहां एक तरफ मध्य प्रदेश में उसे शिवराज सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं से उम्मीद है, वहीं इसी तरह की विपक्ष शासित राज्यों की जन कल्याणकारी योजनाएं उसके लिए चुनौती बनी हुई है। इसमें छत्तीसगढ़, राजस्थान और तेलंगाना की सरकारें हैं जो कि विपक्ष शासित हैं और वहाँ की जन कल्याणकारी योजनाएं बी जे पी के लिए चुनौती बनी हुई है। इसके काट के लिए बी जे पी क्या करे? पहली बात यह हुई कि हारी हुई सीटों पे बी जे पी ने पहले उम्मीदवारों का ऐलान दो राज्यों के लिए कर दिया। मध्य प्रदेश की उनतालीस और छत्तीसगढ़ की इक्कीस सीटों पे उसने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। कुल मिलाकर इसके बाद अब बी जे पी ने ट्रिपल सी का फॉर्मूला लाया है, जिसके जरिए वो राज्यों के विधानसभा चुनाव में तो परचम लहराना चाहती है। ट्रिपल सी मतलब कल्चरल, राष्ट्रवाद, करप्शन और क्रेडिबिलिटी। इन तीनों मुद्दों के जरिए बी जे पी खासकर विपक्षी शासित राज्यों में अपना परचम लहराने का प्रयास इस विधानसभा चुनाव में करेगी। कैमरामैन अभय के साथ कुमार गौरव, न्यूज़ चौबीस, दिल्ली।
लोग बताते हैं, ये पंजाब जो हम जीते, पंजाब के ट्रक ड्राइवर जो दिल्ली आते हैं वो बताते हैं जी चौराहों के ऊपर पुलिस वालों ने पैसे लेने बंद कर दिए, किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर लोगों ने पैसे लेने बंद। हमने जारी किया था ना वो कि भी आप कोई रिश्वत मांगे तो मना मत करना, उसकी सेटिंग कर लेना और रिकॉर्डिंग कर लेना, रिकॉर्डिंग मेरे को भेज देना और मैं उस अफसर को जेल भेज दूंगा। बत्तीस अफसरों को जेल भेजा हमने उनचास दिन में। दिल्ली के अंदर से भ्रष्टाचार खत्म हो गया। लोगों ने कभी ऐसी सरकार देखी नहीं थी और उसकी चर्चा पूरे देश में है। उसके बाद कोई महिला सुरक्षा को लेके दो तीन केस आए, जब दिल्ली का मुख्यमंत्री सड़क के ऊपर जाके दो या तीन दिन के लिए रात भर मैं वहां सोया था, पूरे देश का सारा मीडिया हमारी चर्चा कर रहा था। मोदी जी तो उनको लगा यार ये क्या हो गया, अभी तक तो चर्चा उन्हीं की चल रही थी। दिल्ली के अंदर बिजली के रेट एकदम से आधे हो गए, दिल्ली के अंदर पानी मुफ्त हो गया। और उस वक्त जो इस देश का सबसे अमीर आदमी था उसके खिलाफ बाय नेम एफ I R दर्ज कराने की जिस आदमी का नाम लेने से ये सारी पार्टियां कांपती हैं, नाम लेने से, उसके खिलाफ एफ I R दर्ज कराई थी, मैंने नोटिंग करी थी। उनचास दिन की सरकार थी, हमने इस्तीफा दिया, जो भी कारण रहे हमने इस्तीफा दे दिया और उसके बाद इनको चैन की सांस पड़ी। अप्रैल का महीना आया, ये चुनाव लड़े और उसके बाद इनको पूरी, ये लोग जीत गए, भारी बहुमत से मोदी जी की जीत हुई और सारी तरफ हुआ मोदी ईरा, मोदी एज, मोदी युग आ गया। इनको पूरी उम्मीद थी कि आम आदमी पार्टी अब खत्म हो गई है। मेरे को याद है एक अमित शाह का इंटरव्यू आजकल काफी चलता है, उसमें उनसे पूछा गया कि क्या आप केजरीवाल जी के साथ डिबेट करेंगे? तो उन्होंने कहा अगर सोलह मई के बाद, सोलह मई को नतीजे आए थे लोकसभा के, सोलह मई के बाद अगर केजरीवाल जी राजनीति में कायम रहे, जिंदा रहे राजनीति में, तो मैं ज़रूर उनके साथ डिबेट करूंगा। उनको लगा कि अब आम आदमी पार्टी भी खत्म और केजरीवाल भी खत्म। पूरे देश के अंदर मोदी लहर थी, आंधी थी, तूफान था, भूचाल था मोदी जी का। मोदी जी महाराष्ट्र जीत, महाराष्ट्र में चुनाव हुए, उसके बाद लोकसभा के बाद मोदी जी महाराष्ट्र जीत गए। हरियाणा में चुनाव हुए, मोदी जी हरियाणा जीत गए। झारखंड में चुनाव हुए, मोदी जी झारखंड जीत गए। फिर नंबर दिल्ली का आया। फरवरी दो हज़ार पंद्रह में दिल्ली के चुनाव हुए और दिल्ली में सत्तर में से सड़सठ सीट आम आदमी पार्टी के पास।
कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी को मानसून सत्र के लोकसभा सदन से निलंबित कर दिया गया था। उनके निलंबन पर संसद की विशेषाधिकार समिति की आज पहली बैठक हुई। बैठक में अधीर रंजन के खिलाफ जो शिकायत दी गई है उस पर नियमों के हिसाब से चर्चा की गई। अधीर पर सदन की गरिमा के खिलाफ काम करने का आरोप है। दरअसल संसद में विपक्ष की तरफ से लाए गए अविश्वास प्रस्ताव के दौरान जब अधीर रंजन चौधरी को बोलने का मौका मिला था तो उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने मणिपुर हिंसा का जिक्र करते हुए pm modi की तुलना अंधे राजा से कर दी थी। उन्होंने संसद में कहा था, मौजूदा हालत में मुझे ये बोलने की इच्छा हो रही है, जब राजा अंधा होता है, धृतराष्ट्र जब अंधे थे तब द्रौपदी का चीरहरण हुआ था। आज भी राजा अंधे बैठे हैं, इसलिए जहां राजा अंधा बैठा रहता है, चाहे वो हस्तिनापुर हो या फिर मणिपुर, वहां द्रौपदी का वस्त्रहरण होता है, जिसके बाद उन्हें सस्पेंड कर दिया गया। आपको बता दें कि विशेषाधिकार समिति की अगली बैठक तीस अगस्त को होगी। उसमें जो जानकारी मिली है, जानकारी के मुताबिक अगली बैठक में अधीर रंजन चौधरी को बुलाया जाएगा और उनको अपना पक्ष रखने का मौका दिया जाएगा। कैमरामैन नमित राय के साथ प्रशांत देव, न्यूज़ चौबीस दिल्ली।
केंद्र की सत्ता से मोदी सरकार को हटाने के लिए विपक्ष ने इंडिया नाम का गठबंधन तैयार किया है। इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक मुंबई में इकतीस अगस्त और एक सितंबर को आयोजित होने जा रही है। इसे लेकर मुंबई में महाविकास आघाड़ी के नेताओं ने आपस में मीटिंग की और एजेंडा तय किया। मीटिंग के एजेंडे को लेकर महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने शिवसेना उद्धव गुट के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने इंडिया की तीसरी बैठक की तैयारियों पर चर्चा की। गठबंधन में फिलहाल विपक्ष की सत्ताईस पार्टियां शामिल हैं। उद्धव ठाकरे के साथ मातोश्री में मुलाकात के बाद नाना पटोले ने मीडिया को संबोधित किया। संबोधन करते हुए पटोले ने कहा कि हमने एक योजना पर चर्चा की है। हमने तय किया है कि मुंबई में विपक्षी गठबंधन की ओर से एक संदेश दिया जाना चाहिए कि इस बार देश से नरेंद्र मोदी सरकार को हटाना है। इंडिया गठबंधन की पहली बैठक बिहार के पटना में हुई थी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अध्यक्षता में सारे विपक्ष के नेता एकत्रित हुए थे। इसके बाद कांग्रेस के नेतृत्व में बेंगलोर में इंडिया की दूसरी बैठक का आयोजन किया गया था और वे तीसरी बैठक मुंबई में महाविकास आघाड़ी के संयुक्त नेतृत्व में आयोजित की गई है। हालांकि इसका ज्यादातर जिम्मा उद्धव ठाकरे की पार्टी के पास है। कैमरा पर्सन दिलीप बावरे के साथ अंकुश जायसवाल, न्यूज़ चौबीस मुंबई।
महाराष्ट्र की अड़तालीस लोकसभा और दो सौ अट्ठासी विधानसभा क्षेत्रों में Bharatiya Janata Party Maharashtra election war room शुरू करने जा रही है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री अजित पवार के समर्थित जितने भी विधायक और सांसद हैं, उनके चुनाव क्षेत्र में भी ये वॉर रूम बनाया जाएगा, जिसका फायदा इन दोनों पार्टियों के जो भी कैंडिडेट रहेंगे लोकसभा और विधानसभा वाले, उनको इसका फायदा होगा। दरअसल सूत्रों के हवाले से एक खबर है कि भारतीय जनता पार्टी ने एक नए सर्वे करवाया है। उस सर्वे के मुताबिक महाराष्ट्र की सरकार में तीसरा पार्टनर अजित पवार आने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करने से काफी दूर है। भारतीय जनता पार्टी ने यह तय किया है कि महाराष्ट्र के हर विधानसभा क्षेत्र के साठ हजार घरों तक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता पहुंचेंगे और केंद्र और राज्य सरकार ने जो काम किए हैं वो उन्हें बताएंगे। कैमरामैन अंचल सिंह ठाकुर के साथ विनोद जगदाले, न्यूज़ चौबीस।
लोकसभा चुनाव की तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटी मायावती ने उत्तर प्रदेश की सभी विधानसभा सीटों पर चालीस से पचास सेक्टर प्रभारियों को नियुक्त कर दिया है। पार्टी का ये मानना था कि सेक्टर प्रभारियों की कमी की वजह से बसपा को लगातार चुनाव में हार का सामना करना पड़ रहा है। मायावती ने बीते कुछ दिनों में लगातार कवायद करके उत्तर प्रदेश की सभी विधानसभा सीट पर चालीस से पचास सेक्टर प्रभारियों को नियुक्त कर दिया है। बसपा सुप्रीमो मायावती जल्द ही सेक्टर गठन की समीक्षा भी करेंगी और इसके बाद अगले महीने से कैडर कैंप भी शुरू हो जाएगा। इसका मकसद चुनाव से पहले आम मतदाताओं को जागरूक कर पार्टी को मजबूत करना है और साथ ही ऐसे वोटर्स को पार्टी से जोड़ना है जो धीरे धीरे करके दूसरे दलों में चले गए थे। इन सेक्टर प्रभारियों के सहारे मायावती अगले महीने से अपना कैडर कैंप भी शुरू करने जा रही हैं, जिसके जरिए खोए हुए जनाधार को और वोट बैंक को वापस बसपा से जोड़ा जाएगा। कैमरा पर्सन सचिन कुमार सैनी के साथ मानस श्रीवास्तव, लखनऊ, न्यूज़ चौबीस।
केंद्र सरकार के सर्विस कानून पर फिलहाल दिल्ली विधानसभा में आज चर्चा हुई। तमाम विधायकों ने इस बात को रखा कि आखिर इस कानून के बनने के बाद किस तरीके से दिल्ली वालों के कामकाज में रुकावट आएगी। इसके अलावा ये भी कहा गया कि अधिकारी अब मनमाने तरीके से काम करते हुए नजर आएंगे। पिछले कुछ दिनों में जो हालात और जो परिस्थिति बनी है, ऐसे में सर्विस कानून के बन जाने के बाद निश्चित तौर पर दिल्ली वालों को बेहद परेशानी का सामना करना होगा। ऐसे में दिल्ली सरकार के तमाम मंत्रियों ने और ख़ासकर विधायकों ने इस बात को रखा। दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कहा कि जो परिस्थितियाँ बनी है वो निश्चित तौर पर बेहद ख़राब है दिल्ली वालों के लिए, उनको कामकाज करने में दिक्कत आ सकती है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि जो परिस्थितियां हैं उसको देखते हुए, क्योंकि अब ये कानून बन चुका है, समन्वय बनाने की कोशिश दिल्ली सरकार के बीच और साथ में अधिकारियों के बीच कोशिश करने का प्रयास रहेगा दिल्ली सरकार का। लेकिन ये तय है कि जो परिस्थितियां बनी हैं वो ये समझाती हैं कि कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार अधिकारियों के बीच जो मतभेद है वो आने वाले दिनों में और ज़्यादा बढ़ सकता है। लेकिन विधायकों ने और ख़ासकर मुख्यमंत्री ने इस बात को ज़रूर रखा कि केंद्र सरकार के इस कानून के बाद निश्चित तौर पे दिल्ली वालों को परेशानियों का सामना अब करना पड़ेगा। कैमरा पर्सन राणा यशवंत के साथ वरुण सिन्हा, न्यूज़ चौबीस, दिल्ली।
महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने उद्धव ठाकरे सहित महाविकास आघाड़ी के नेताओं पर जमकर निशाना साधा है। देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि महाराष्ट्र में तीन पार्टियों की मजबूत सरकार है, लेकिन फिर भी कुछ लोग दिन में सपने देख रहे हैं। उद्धव को निशाने पर लेते हुए उन्होंने कहा कि यह फेसबुक वाली नहीं बल्कि फेस टू फेस वाली सरकार है। कुछ लोग कह रहे हैं कि उप मुख्यमंत्री की नज़र सी एम की कुर्सी पर है। मैं उन्हें कहना चाहता हूं कि हाँ, हमारी नज़र मुख्यमंत्री की कुर्सी पर है, लेकिन रक्षा के लिए। अगर कोई भी सी एम की कुर्सी पर टेढ़ी नज़र रखेगा तो उसे उसका जगह दिखाने का काम करेंगे। फडणवीस ने आगे कहा कि हम तीनों के कॉम्बिनेशन का कोई भी तोड़ नहीं है। कैमरामैन राजेंद्र सिंह के साथ राहुल पांडे, न्यूज़ चौबीस, मुंबई।
बिहार बी जे पी में सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा, नेता आपस में ही लड़ रहे हैं और स्थिति यहां तक पहुंच गई है कि बी जे पी के विधायक ने ही अपने सांसद और विधायक पर एफ आई आर दर्ज कराया है। हम बात अलीनगर से बी जे पी के विधायक मिश्री लाल यादव की कर रहे हैं, जिन्होंने मधुबनी से बी जे पी के सांसद अशोक यादव और दरभंगा से बी जे पी के विधायक मुरारी मोहन झा के खिलाफ रैयाम थाने में एफ आई आर दर्ज कराई है। एफ आई आर में यह शिकायत की गई है कि मधुबनी के सांसद अशोक यादव और दरभंगा के विधायक मुरारी मोहन झा ने उनकी हत्या की साजिश रची है। वहीं बी जे पी के नेता राजेंद्र चौपाल ने भी अलीनगर में बी जे पी के विधायक मिश्री लाल यादव और उनके बेटे धीरज यादव पर एफ आई आर दर्ज कराई है।
इस मामले को लेकर दोनों तरफ यानी बीजेपी के विधायक और बीजेपी के सांसद के तरफ से एफ आई आर दर्ज कर ली गई है और पुलिस छानबीन में जुट गई है। और दूसरी तरफ इस पूरे मामले को लेकर इलाके में चर्चा भी खूब हो रही है। कैमरामैन ऋषि के साथ सौरभ कुमार, पटना, न्यूज़ चौबीस।
राजस्थान के तिरानवे हजार से भी ज़्यादा टॉपर्स को टैबलेट नहीं मिल पा रहे हैं। दरअसल राजस्थान सरकार की ओर से अपने बजट घोषणा में इस बात का ऐलान किया गया था कि कक्षा आठवीं, दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के टॉपर्स को टैबलेट सरकार की ओर से दिया जाएगा ताकि उन्हें आगे की पढ़ाई में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन पिछले चार सालों से छात्र छात्राएं अपने आप को ठगा महसूस कर रही हैं। पिचासी फीसदी तक अंक लाने के बाद और उसके अलावा इस योजना में अपना रजिस्ट्रेशन कराने के बाद भी अब तक इन्हें एक भी टैबलेट नहीं दिया गया है, क्योंकि इस टैबलेट को देने को लेकर कौन बजट जारी करेगा, इस बात को लेकर कंफ्यूजन है राजस्थान के शिक्षा निर्देशालय और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के बीच में। हर टैबलेट की कीमत करीब पच्चीस हजार रुपये आंकी गई है और इस लिहाज से तिरानवे हजार टैबलेट का जो टोटल बजट होता है वो दो सौ बीस करोड़ रुपए होता है। शिक्षा निर्देशालय चाहता है कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दो सौ बीस करोड़ रुपए की यह राशि अपने खर्चे से या अपने मद में से जारी करे। कैमरामैन विजय सिंह के साथ श्रीवत्सन, जयपुर, न्यूज़ चौबीस।
कश्मीर घाटी में मिलिटेंटों और उनके मददगारों के खिलाफ कार्रवाई में और तेज़ी लाते हुए आज कश्मीर घाटी में national investigative agency N I A द्वारा कई जगहों पर एक साथ छापेमारी की गई। वहां पर एन आई ए की सूत्रों की माने तो कई सारे दस्तावेज, मोबाइल फोन्स, पेन ड्राइव और दूसरा डाटा रिकवर किया गया। और इसके अलावा उत्तरी कश्मीर के ही कुपवाड़ा के दूर दराज इलाके मच्छिल में नियंत्रण रेखा के पास पुलिस, सेना और बी एस एफ ने एक ज्वाइंट ऑपरेशन के दौरान भारी तादाद में हथियार, गोले बारूद बरामद कर दिया है। पुलिस, सेना और सुरक्षा बलों की मिलिटेंटों के खिलाफ कार्रवाइयां तेजी से जारी है और कोशिश की जा रही है कि जम्मू कश्मीर में जल्द से जल्द मिलिटेंसी का पूरी तरह से खात्मा किया जा सके। कैमरामैन मुज़फ़्फ़र रशीद के साथ आसिफ साहब, श्रीनगर, न्यूज़ चौबीस।
भारतीय वायुसेना को लद्दाख में बहुत जल्द एक तीसरा वायु एयरबेस मिलने जा रहा है। आपको बता दें कि तीन साल पहले पूर्वी लद्दाख में भारतीय वायुसेना ने अपने ऑपरेशन से चीन को बैकफुट पर ला दिया था। वजह थी कम समय में तेजी से भारतीय सेना को पूरे साजो सामान हथियार के साथ एल ए सी तक पहुंचाना।
अब जल्द ही भारतीय वायुसेना की ताकत में जबरदस्त इजाफा होने वाला है, क्योंकि भारतीय वायुसेना को अब लद्दाख से फाइटर जेट ऑपरेशन के लिए तीसरा एयरबेस मिलने जा रहा है। जानकारी के मुताबिक तेरह हज़ार सात सौ फीट की ऊंचाई पर भारतीय वायुसेना के न्योमा एडवांस लैंडिंग ग्राउंड को अपग्रेड करके नया फाइटर बेस तैयार किया जा रहा है। रक्षा सूत्रों के मुताबिक पिछले हफ्ते ही इसका काम शुरू किया जा चुका है और जल्द ही रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी न्योमा का दौरा करने जा सकते हैं। हालांकि इसी साल मई जून में इसके अपग्रेडेशन का काम शुरू होना था, लेकिन इन्वायरमेंटल के कारण और दूसरी मंजूरी के ना मिलने के कारण थोड़ा लेट हुआ है। अब ये तीसरा जब फाइटर एयरबेस भारतीय वायुसेना को मिलेगा तब आप सहज अंदाजा लगाइए कि अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर तेजी से हथियारों को पहुंचाने का काम कितना आसान हो सकता है। कैमरा पर्सन अविनाश के साथ Pawan Mishra, news twenty four Delhi.
जहां एक तरफ आने वाले लोकसभा चुनावों को लेकर दिल्ली में गठबंधन की राजनीति तेजी पर है, वहीं दूसरी तरफ दिल्ली में एक के बाद एक उद्घाटन किए जा रहे हैं। अभी हाल ही में दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना ने दिल्ली विकास प्राधिकरण यानी डी डी ए के द्वारका सेक्टर सत्रह में तैयार हो चुके स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का काम पूरा हो चुका था और आज दिल्ली के उपराज्यपाल ने इसका उद्घाटन कर दिया, जिसके बाद सोमवार से इसे खोल दिया जाएगा। ये दिल्ली का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बताया जा रहा है। उद्घाटन के इस मौके पर एल जी समेत पश्चिमी दिल्ली के सांसद प्रवेश वर्मा और डी डी ए के वाइस चेयरमैन भी मौजूद थे। अभी हाल ही में दिल्ली के मंत्री सौरभ भारद्वाज ने एल जी की मंशा पर सवाल उठाए थे, जब एल जी ने I P university के पूर्वी परिसर का उद्घाटन किया था। सौरभ भारद्वाज ने कहा था कि सिर्फ भूमि, पुलिस और कानून ही एल जी के दायरे में है और उसके ठीक बाद अब ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन, यानी एक बार फिर शायद विवाद का विषय खड़ा होगा, लेकिन साफ तौर पर दिल्ली वालों को फिटनेस के लिहाज से एक बड़ी सौगात मिल चुकी है। कैमरामैन विजय के साथ Divya Agarwal, Delhi, news twenty four.
Lithium battery की खरीदारी की निर्भरता भारत जल्द ही खत्म करने जा रहा है। कारण ये है कि अब भारत के हैदराबाद में जहां इंटरनेशनल एडवांस रिसर्च सेंटर है, वहां पर एक प्लांट तैयार हुआ है जहां पर बैटरीज जो हैं वो बनाई जाएंगी, जो कि अपने आप में इंडिजिनस होंगी, आत्मनिर्भर होंगी। ये कहीं ना कहीं आ, उस ओर अग्रसर है जहां पर भारत सरकार का ये सपना है कि दो हज़ार तीस तक भारत में ई वी कारों की संख्या में बढ़ोतरी हो जाए और डीजल कार जो हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए। लेकिन ये सपना तभी पूरा हो सकता है जब हमारी डिपेंडेंसी चाइना और बाकी देशों पर कम हो जाए। साथ ही साथ आपको बताएं कि जो लिथियम को लेकर के साउथ अमेरिका पर डिपेंडेंसी है वो भी आने वाले समय में इसलिए ख़त्म होती दिखाई देगी क्योंकि जम्मू में मिले लिथियम के खदान से कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरर्स को एक बड़ी राह दिखाई पड़ रही है और ऐसे में भारत में ई वी कारों को सस्ता, सुलभ बनाने की एक बड़ी कवायद इससे मिलती दिख रही है। कैमरा पर्सन कलिकांत झा के साथ पल्लवी झा, हैदराबाद, न्यूज़ चौबीस।
पत्रिका कांड और पेन ड्राइव कांड के बाद अब बीजेपी के चप्पल कांड ने बटोरी चर्चा, अंदरूनी कला एक बार फिर आई बाहर, कांग्रेस ने ली चुटकी। कल बीजेपी के एक सार्वजनिक कार्यक्रम मेरी माटी मेरे देश में विधायिका रीवाबा जाडेजा, सांसद पूनमबेन माडम और जामनगर की मेयर के बीच हुई तू तू मैं मैं ने बहुत ज्यादा सुर्खियां बटोर रखी है। कल सार्वजनिक कार्यक्रम के दौरान रीवाबा जाडेजा शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए चप्पल उतार कर श्रद्धांजलि देने पहुंची, जिस पर पूनम माडम ने कोई तंज कसा और इसी बात को लेकर तू तू मैं मैं शुरू हो गई। हालांकि मेयर ने ये कहा कि ये उनका पारिवारिक मामला है और जबकि पूनम माडम ने ये सफाई दी कि ये एक गलतफहमी की वजह से हुआ है। बहरहाल इस पूरे मामले से पत्रिका कांड और पेनड्राइव कांड की वजह से जहां बीजेपी का आंतरिक कला एक बार चर्चा का विषय बना हुआ था, वहीं इस चप्पल कांड ने भी एक बार बीजेपी के अंदरूनी कला को चर्चा का विषय बना दिया है। और ऐसे में कांग्रेस भला ये मौका कैसे छोड़ती और वो इस विषय पर बीजेपी की चुटकी ले रही है। कैमरामैन प्रभात के साथ भूपेंद्र सिंह, अहमदाबाद, न्यूज़ चौबीस।
भारत का मिशन चंद्रयान थ्री लगातार अपनी सफलता के पथ पर आगे बढ़ रहा है। अब चंद्रयान थ्री का विक्रम लैंडर, अब उसकी डीबूस्टिंग की महत्वपूर्ण प्रक्रिया शुरू होगी और चंद्रयान थ्री तेईस अगस्त को चंद्रमा की सतह पर स्थापित होगा, यानी लैंड करेगा। आपको बता दें कि भारतीय अंतरिक्ष यान चंद्रयान थ्री अब चंद्रमा के करीब है और चांद की सतह पर लैंडिंग की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। चंद्रयान थ्री के विक्रम लैंडर की अब महत्वपूर्ण डीबूस्टिंग प्रक्रिया होगी। तेईस अगस्त को चंद्रमा की सतह पर लैंडिंग कराने की योजना है। डीबूस्टिंग प्रक्रिया आखिर क्या होती है वो सबसे पहले जानना बेहद जरूरी है। डीबूस्टिंग खुद को एक ऐसी कक्षा में स्थापित करने के लिए यान की रफ्तार को धीमा करने की प्रक्रिया है जहां कक्षा का चंद्रमा से निकटतम बिंदु पेरिलियन तीस किलोमीटर है और सबसे दूर का बिंदु अपोलियन सौ किलोमीटर है। सत्रह अगस्त को लैंडर को प्रोपल्शन मॉड्यूल या मदर एयरक्राफ्ट से सफलतापूर्वक अलग कर दिया गया। अब सभी की निगाहें भारत के चंद्रयान थ्री मिशन पर टिकी हुई है, क्योंकि अगर भारत इस मिशन में कामयाब होता है तो भारत एलीट क्लब में शामिल हो जाएगा। पूजा राठौर शर्मा, न्यूज़ चौबीस।
बूढ़ा अमरनाथ की यात्रा आज से शुरू हो चुकी है। बूढ़ा अमरनाथ का पहला जत्था आज जम्मू से कड़ी सुरक्षा के बीच रवाना हुआ। जम्मू कश्मीर पुलिस के additional director general of police Mukesh Singh ने यात्रियों के पहले जत्थे को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस मौके पर विधि पूर्वक पूजा अर्चना की गई। विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, धार्मिक संगठन, सामाजिक संगठन के कई गणमान्य व्यक्तियों ने इस जत्थे की रवानगी में भाग लिया।
बूढ़ा अमरनाथ जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले के मंडी में स्थित है और श्रद्धालु देश के कोने कोने से बाबा बूढ़े अमरनाथ के दर्शनों को आते हैं। जो श्रद्धालु अमरनाथ यात्रा जाते हैं उनमें से ज्यादातर श्रद्धालु बूढ़ा अमरनाथ भी दर्शनों को जाते हैं। आपको बता दें, आज से यानी अठारह अगस्त से यात्रा शुरू हुई है और सत्ताईस अगस्त को बूढ़ा अमरनाथ की यात्रा संपन्न होगी। कैमरामैन पवन के साथ पंकज शर्मा, न्यूज़ चौबीस जम्मू।
हिमाचल में मानसून लगातार ढीला पड़ना शुरू हो गया। जिस तरह से मानसून के कारण हिमाचल ने भारी तबाही देखी थी, उसी के चलते ही जो संभावना जताई जा रही है कि इक्कीस तक जो मानसून है बिल्कुल ही ढीला हो जाएगा और दो दिन सामान्य रहने के बाद एक बार फिर से एक्टिव भी हो सकता है। फिलहाल जिस तरह की तबाही हिमाचल में हुई है उसी को लेकर अभी तक मरने वालों की जो संख्या है तीन सौ तीस तक जा पहुंची है और वहीं पर अभी कारण ढूंढे जा रहे हैं कि इतनी तबाही के किस तरह से क्या कारण है। हिमाचल के मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू पल पल की जानकारी हिमाचल के हर एक कोने से ले रहे हैं और वहां पर सरकार के कोई ना कोई प्रतिनिधि भेजने की भी कवायद की जा रही है ताकि नुकसान का आकलन किया जा सके। कैमरामैन गंभीर सिंह राणा के साथ विशाल इंग्लिश, न्यूज़ चौबीस, चंडीगढ़।
उन्नीस सौ छियासी से निर्मित रामझूला पुल करोड़ों लोगों के हिंदुओं के आस्था के केंद्र मुनि की रेती, जानकी सेतु, ऋषिकेश और नीलकंठ महादेव के संपर्क मार्ग में शामिल है। लगातार भूस्खलन होने के चलते इन दिनों रामझूला पुल खतरे की जद में आ गया है। बहरहाल राहगीरों को छोड़कर मार्ग पर दोपहिया वाहनों की आवाजाही को पूर्ण रूप से बंद कर दिया गया है। पहाड़ों में लगातार बरसात के चलते इन दिनों उत्तराखंड में आपदा जैसे हालात उत्पन्न हो गए हैं। इसके चलते शासन प्रशासन ने एहतियात के तौर पर आज सुबह से पुल पर सिर्फ राहगीरों की आवाजाही रखी है, जबकि दोपहिया वाहनों को प्रतिबंधित कर दिया गया है। पुल के दोनों ओर पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। बहरहाल उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी लगातार प्रदेश की गतिविधियों पर अपनी नजर बनाए हुए हैं। इसके अलावा वह आपदाग्रस्त इलाकों का दौरा भी कर रहे हैं, जबकि आपदाग्रस्त इलाकों में सरकारी मशीनरियां राहत और बचाव के कार्य में जुटी हुई हैं। Amit Raturi, news twenty four, Rishikesh.